Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट maths tricks का वीडियो सीरीज लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज का जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है one of the most important topics in mathematics, जिसका नाम है दोस्तों Mensuration। और आज हम पढ़ने वाले हैं ये जो Mensuration है इसके फॉर्मूलेस। तो all the standard like seventh standard का बच्चा, आठवीं का, नौवीं का, दसवीं का, चाहे ग्यारहवीं का हो, तो ये वीडियो वो देख सकता है, क्योंकि हर एक को ये जो Mensuration है वो कहीं ना कहीं हर स्टैंडर्ड में आपको मैथमेटिक्स में जरूर से आएगा। तो अगर आप ये चीज़ पढ़ लेते हो और इसके फॉर्मूले जो आज मैं कराने वाला हूँ ये समझ लेते हो, तो कभी भी आपको लाइफ में इसके ऊपर जब भी कोई प्रॉब्लम पूछता है, एग्जाम्पल जब पूछेगा, तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। ठीक है, तो बिफोर स्टार्टिंग दिस लेक्चर मैं आपको कुछ दो मिनट कहना चाह रहा हूँ। यहाँ पे कुछ टॉपिक्स है जो कि मैं बताना चाहता हूँ और ये हर वीडियो के मैं स्टार्ट में बोल रहा हूँ। बेसिकली आपने जो पढ़ाई है वो शुरुआत कर दी होगी। मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें आपको बताई थी कि किस तरह से आपको स्टार्ट करना है, अभी आपको स्टार्ट करना कितना जरूरी है, क्योंकि अभी आपका चल रहा है वैकेशन, एंड वैकेशन का ये जो एक डेढ़ महीना जो एक्स्ट्रा टाइम आपको जो मिलता है, अगर आपने इसमें आपका फ़ायदा उठा लिया और आपने टाइम को यूटिलाइज करते हुए अगर आपने पढ़ाई की शुरुआत अभी से कर दी तो डेफिनेटली आप बहुत आगे निकल जाओगे। क्योंकि अगर आपने डेढ़ महीने ये जो चल रहा है वैकेशन जो चल रहा है, ये जो डेढ़ से दो महीना जो आपके पास टाइम है, इसमें आपने स्टडी कर लिया तो कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा आप दूसरों से आगे निकल जाओगे। स्टार्ट कैसे करना है बहुत बार बताया था, अगेन आपको मैं बोल रहा हूँ कि आपको साइंस एंड मैथ्स ये दो सब्जेक्ट्स हमारे चैनल पे अवेलेबल है। Total syllabus, total chapters recorded form, lecture wise video, lecture number one, lecture number two, line से हर चीज हमने अपलोड कर दिया है हमारे इस चैनल JR Tutorials के अंदर। आपको सर्च करना है तो आप डायरेक्टली वो टॉपिक का नाम डाल के JR Tutorials आगे लिखोगे एंड सर्च करोगे तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगा। या फिर दूसरा सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है आपके पास वो है आप सीधा सीधा हमारे प्लेलिस्ट के अंदर चले जाए। जो भी आपका स्टैंडर्ड हो, जो भी आपका सब्जेक्ट हो, seven science, seventh maths, eight science maths, ninth science maths, tenth science maths, eleventh के जो बायोलॉजी फिजिक्स के लिए जो लेक्चर्स है, हर चीज़ आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो जो भी आपको देखना है वहाँ पे आप जाके थोड़ा सा टाइम लेके आप सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएंगे। लेक्चर बाय लेक्चर हमने अच्छे से प्लेलिस्ट बना के अप टू डेट डाला हुआ है, तो आप जाके वहां से पढ़ाई जरूर से कर लेना। तो चलिए इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या फॉर्मूले हमें पढ़ना है इस Mensuration के टॉपिक के अंदर। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं। टोटल मेरे पास आज जो है लगभग सेवन टू एट फॉर्मूलेस जो है जो मैं लेकर आया हूं, और ये जो फॉर्मूलेस है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी देखा जाए तो there are so many formulas, but यहाँ पे जो मेन फॉर्मूलेस होते हैं जो कि आपको ज़्यादा काम आता है वही सिर्फ मैं आज कराने वाला हूँ। तो मैं सबसे पहले वन बाय वन फॉर्मूलाज लिखूंगा, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है, तो सबसे पहला जो फॉर्मूला मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है दोस्तों रेक्टेंगल के ऊपर। ठीक है ना, अब रेक्टेंगल क्या होता है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। देखो मैं सब सब चीज़ बताऊंगा आपको कंसेप्ट के साथ साथ फॉर्मूला हर चीज बताने वाला हूँ। तो Mensuration में रेक्टेंगल सबसे पहले पोजीशन में मैंने रखा है, आप कोई भी रख सकते हो, पोजीशन इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि क्या होता है रेक्टेंगल। तो सभी को पता होगा रेक्टेंगल is nothing but जिसमें अपोजिट साइड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं रेक्टेंगल। यानी कि आप देख सकते हो ये वाला जो पार्ट होता है इसको लेंथ बोलते हैं एल, ये वाला जो पार्ट होता है इसको ब्रेथ बोलते हैं बी, या फिर आप विड्थ भी बोल सकते हो, जो आपको बोलना है बोल सकते हो। तो this is the rectangle जिसमें लेंथ होता है और उसके अपोजिट भी लेंथ ही होगा, यहाँ पे ब्रेथ होता है, ठीक है, और इसके अपोजिट भी ब्रेथ ही होगा, करेक्ट है, ये आपको सभी को पता है। तो इसमें दो फॉर्मूले सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और Mensuration में अक्सर पूछते हैं, वो जो दो फॉर्मूले हैं वो आपको मैं कराऊंगा। सबसे पहले होता है एरिया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। तो आपको अगर कोई पूछता है कि what is the area of rectangle, तो आपको सबसे पहले ध्यान में ये रखना है कि जो भी रेक्टेंगल का जो लेंथ होता है और जो ब्रेथ होता है दोनों को आपस में जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो उस चीज का एरिया निकलता है, यानी कि area is equal to length multiply by breadth. अब देखो मैं पूरा पूरा नहीं लिखा रहा हूँ, L E N G T H पूरा लेंथ पूरा ब्रेथ नहीं लिख रहा हूँ, मैं शॉर्टकट यूज कर रहा हूँ क्योंकि I want this lecture to be as short as possible, क्योंकि देखो आपका टाइम मुझे पता है बहुत कीमती होता है, तो मैं कोशिश करूंगा कि जो बाकी लोग पंद्रह बीस बीस मिनट लेते हैं उसको मैं दस से बारह पंद्रह मिनट में कंप्लीट करा दूं, लोग बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं, तो मैं बहुत कम टाइम लेने की कोशिश करता हूँ, इसके लिए मैं शॉर्टकट यूज करता हूँ क्योंकि आप सभी को पता ही है। और ये जो प्लेटफॉर्म है इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसे मिलेगी, हम आपका टाइम कंज्यूम कराते हैं, टाइम बचाते हैं, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है और ये सबसे बड़ी खासियत है हमारे चैनल की, ठीक है। तो area is equal to length into breadth, ये आपको पता है। और जो दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है जो अक्सर पूछता है रेक्टेंगल के अंदर, वो होता है उसका पेरीमीटर। क्या होता है पेरीमीटर? एरिया तो आपको पता है, ये पूरा जो है इसके अंदर का ये एरिया है, ठीक है ना। टू डी में बात करें, थ्री डी में उसका वॉल्यूम बन जाता है, लेकिन वो हम लोग को अभी नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो पेरीमीटर बात करें, जो इसके जो लाइनिंग्स है, समझ लो यहाँ से शुरुआत किया तो यहाँ से यहाँ गया, यहाँ गया, यहाँ गया, फिर वापस से घूम के यहाँ पे आ गया, तो वो उसका पेरीमीटर होता है। तो पेरीमीटर के लिए फॉर्मूला होता है डायरेक्टली, वो फॉर्मूला आप लर्न कर लो, डेफिनेटली आपको ये चीज याद रहेगा। तो two multiply by length plus breadth bracket में, ये आपका फॉर्मूला होता है पेरीमीटर का। तो ये दो फॉर्मूला, एरिया का लेंथ इंटू ब्रेथ और पेरीमीटर का two multiply by length plus breadth, this is the formula for rectangle. Any kind of mensuration problem is if it is coming in your examination, कोई भी स्टैंडर्ड के अंदर, तो definitely this formula will help you to solve that particular problem, ठीक है। ये हो गया सबसे पहला uh, हमारा Mensuration का फॉर्मूला रेक्टेंगल। अगला चलेंगे जो कि सेकंड uh, हमने रखा है, सेकंड पोजीशन में जो रखा है वो है स्क्वायर। सभी को पता है दोस्तों स्क्वायर क्या होता है, कुछ फॉर्मूलेस हैं उसके, तो डेफिनेटली उसके बारे में बताऊंगा आपको। तो स्क्वायर, ठीक है, ध्यान से देखना, टोटल सात से आठ फॉर्मूलेज में लेकर आया हूं यहाँ पे, और जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज के डेट में, क्योंकि ये आपने नहीं पढ़ा तो डेफिनेटली आप बहुत सारी चीजें जो है पीछे छोड़ दोगे, ठीक है ना, ये जरूरी है। ओके, शुरुआत करते हैं स्क्वायर की। सबसे पहले डायग्राम, तो कैसा होता है डायग्राम स्क्वायर का सबको पता है, this is the square. एक खासियत होती है स्क्वायर की कि चारों साइड जो होता है वो सेम होता है, तो आप चाहे इधर साइड लिख लो, यहाँ पे साइड लिख लो, जो भी उसका साइड रहेगा, यहाँ समझ लो चार सेंटीमीटर है तो यहाँ भी चार होगा, यहाँ पे भी चार ही सेंटीमीटर होगा और यहाँ भी चार ही सेंटीमीटर होगा, मतलब all sides are same, congruent होते हैं एक दूसरे को, that's why it is a square. इसमें भी सेम दो फॉर्मूला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक होता है एरिया। तो इसका जो एरिया का निकालने का फॉर्मूला यही है कि आप जो है साइड को साइड से ही मल्टीप्लाई कर दो। जैसे उसमें लेंथ और ब्रेड्थ था तो यहाँ पे लेंथ था, यहाँ पे ब्रेड्थ था, करेक्ट है, मैं कंसेप्ट बता रहा हूँ, यहाँ पे लेंथ था, यहाँ पे ब्रेड्थ था, लेकिन यहाँ पे तो दोनों ही साइड है ना, तो साइड को साइड से ही मल्टीप्लाई हो गए, या फिर इसको एक और अच्छे तरीके से लिखा जाता है जो कि है साइड का स्क्वायर कर देना, क्योंकि साइड का साइड से मल्टीप्लिकेशन का मतलब होता है साइड का स्क्वायर। तो आप दोनों में से जो फॉर्मूला यूज करना चाहते हो आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड दूसरा जो फॉर्मूला यूज होता है स्क्वायर के केस में वो होता है उसका पेरीमीटर। तो पेरीमीटर जैसे मैंने बताया उसमें क्या था, टू लेंथ प्लस ब्रेथ था, क्योंकि उसमें दो लेंथ था दो ब्रेथ था। सेम इसमें चारों क्या है, साइड है, तो आप सीधा सीधा क्या करोगे, यहाँ पे फोर को साइड से मल्टीप्लाई कर दो तो आपका पेरीमीटर निकल जाएगा। And this is the formula for perimeter and this is the formula for area. तो उम्मीद करता हूं ये भी चीज आपको समझ में आ गया हो। तो ये हमारा सेकंड फॉर्मूला है, that is square का Mensuration फॉर्मूले में, ठीक है। थर्ड पोजीशन पे जो हमने रखा है आपके लिए वो है दोस्तों सर्कल, ठीक है। चलो देखते हैं सर्कल क्या है। एंड उम्मीद करता हूं यार सर्कल तो सबको पता होगा, एंड सर्कल के जो फॉर्मूले होंगे वो भी शायद आपको याद होंगे, लेकिन नहीं याद है तो डेफिनेटली हम ये वीडियो उन्हीं के लिए बना रहे हैं जिनको वाकई में कुछ भी याद नहीं है, और ये लेक्चर देखने के बाद डेफिनेटली आप जिंदगी भर नहीं भूलने वाले, इतनी गारंटी मैं ले सकता हूँ, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं थर्ड की, ठीक है। थर्ड क्या है, जैसे मैंने अभी बोला आपको, क्या बोला मैंने, सर्कल, ठीक है। This is the third one, circle. सबसे पहली बात डायग्राम, सर्कल क्या होता है, this is the circle. एक सर्कल होता है, सर्कल के बीचों बीच एक सेंटर पॉइंट होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेंटर पॉइंट ही बोलते हैं, ठीक है। सेंटर पॉइंट से पेरीफेरी पे जो टच होता है उसको हम लोग रेडियस बोलते हैं और आर से इसको डिनोट करते हैं, ठीक है। ये तो आपको पता चल गया होगा, ठीक है। अब सर्कल में भी दो से तीन चीज इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन मैं आपको जो चीज बताने वाला हूँ ये ध्यान से देखना। तो सर्कल में भी क्या होता है, आपको ध्यान में रखना है उसका एरिया। जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछता है वो एरिया के ऊपर पूछता है, तो हमेशा याद रखना area of the circle is nothing but pi r square. Pi क्यों है, इसका रीजन क्या है, देखो कोई बताता नहीं है ये चीज। पाई इसलिए है because this is 360 degree, ठीक है। हमेशा याद रखना, जैसे हमारा सर्कल अर्थ जो होता है स्पीयर, ठीक है, जैसे सर्कल होता है वैसे हमारा सर्कल जो टू डायमेंशनल है, that's why we are using pi because of angle that is a three sixty degree angle के होने की वजह से we are using the pi, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखना, पाई रिप्रेजेंट्स 360 डिग्री, ठीक है। तो area is equal to pi r square, ये याद रखना सर्कल के लिए। और एक और चीज होता है, जैसे आपने स्क्वायर में और रेक्टेंगल में एक चीज पढ़ा था, एरिया के दूसरा फॉर्मूला क्या था, पेरीमीटर। लेकिन यहाँ पे पेरीमीटर नहीं होता है, उसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों सरकमफरेंस। और इसके ऊपर तो अलग से एक चैप्टर भी है, ठीक है ना। सेवेंथ के एट्थ में आप देखोगे तो सर्कल जो एक लेसन है आपका, उसमें अलग से एक टॉपिक भी है सरकमफरेंस निकालने के लिए। और ये चीज़ मैंने आपको लेक्चर्स में समझाया भी होगा, अगर आपने हमारा लेक्चर्स देखा होगा जो हमने रिकॉर्ड करके रखा हुआ है ऑलरेडी हमारे प्लेलिस्ट के अंदर, आप देख सकते हो जाके। लेकिन फॉर्मूला के हिसाब से बात करें तो सरकमफरेंस का जो फॉर्मूला होता है सर्कल के लिए वो होता है दोस्तों टू पाई आर, यानी टू मल्टीप्लाई बाय पाई कर लो, मल्टीप्लाई बाय रेडियस जो भी दिया रहेगा आपको जो सर्कल का वो कर लो। पाई का वैल्यू आपको सभी को पता है, पाई का वैल्यू क्या होता है, देखो यहाँ पे मैंने रिप्रेजेंट बोला थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल के वजह से यहाँ पे पाई लिया है, बट इसका वैल्यू होता है थ्री पॉइंट वन फोर या फिर ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ये तो आपको पता होगा, ठीक है ना। वो मैं बताने वाला था लेकिन अचानक से याद आया, नहीं तो आप कंफ्यूज हो सर ने तो थ्री सिक्सटी बोला। तो three sixty angle just for representation purpose, but value जो होता है, पाई का जो वैल्यू होता है वो हमेशा याद रखना, पाई का वैल्यू हमेशा लेते हैं हम लोग थ्री पॉइंट वन फोर, या फिर पाई का जो वैल्यू लिया जाता है वो लिया जाता है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ये दो वैल्यू लिया जाता है। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, इसको साइड में आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, जिनको नहीं पता होगा वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा सर्कल का जो कि था तीसरा हमारा formula for the mensuration formulas, ठीक है। अब चलते हैं चौथे फॉर्मूले के ऊपर, देखते हैं क्या दिया हुआ है। तो फोर्थ फॉर्मूला जो है हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको पूछता ही पूछता है हमेशा, आपने ये चीज देखा ही होगा, जो कि है दोस्तों ट्रायंगल, ठीक है। ट्रायंगल, अब ट्रायंगल मतलब तीन एंगल, सभी को पता है। What do you mean by triangle? Triangle क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि इसके अंदर तीन एंगल होते हैं। तो कोई भी डायग्राम बना लेता हूं सबसे पहले मैं, सबसे पहले क्या करता हूं मैं आपके लिए एक ट्रायंगल का डायग्राम बना लेता हूं। तो ट्रायंगल की अगर हम बात करें, let suppose this is my one triangle here, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, जो भी आप नाम देना चाहो उसको दे सकते हो। लेकिन इसका जो फॉर्मूला होता है, अगर आप पूछोगे कि क्या पूछता है ट्रायंगल में, कौन सा फॉर्मूला पूछता है, तो बेसिकली जो सबसे ज्यादा, मतलब हम जहां तक मैंने नोटिस किया है और जो मैं ये लेक्चर बना रहा हूं उस हिसाब से अगर मैं बात करूं, तो सबसे ज़्यादा जो ट्रायंगल के केस में जो फॉर्मूला पूछता है वो सिर्फ उसका एरिया ही पूछता है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है half multiply by base multiply by height. What do you mean by base? तो जहां पे वो बैठा हुआ है ये क्या हो गया उसका बेस हो गया, जहां से वो खड़ा हुआ है दैट इज दिस पॉइंट, ये उसका हो गया हाइट, तो ये हो गया बेस, ये हाइट, और उसको हाफ से मल्टीप्लाई कर दो तो half multiply by base multiply by height, जो भी वैल्यू आएगा वो उसका रहेगा एरिया। तो this is the formula for calculating area of a right angle triangle. Clear है? तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। आप चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, जो कि चांसेस तो कम होते हैं पूछने के, लेकिन ये यूनिक होते हैं और यूनिक के भी चांसेस कभी-कभी ज़्यादा बन जाते हैं, क्योंकि आम कभी-कभी रेगुलर चीज़ आपको नहीं पूछेगा कि यार बताओ एरिया ऑफ स्क्वायर कितना है, कि बताओ एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना है, क्योंकि ये कॉमन है, हर कोई पढ़ के जाता होगा। लेकिन कुछ चीज़ ऐसे होते हैं जो बहुत कम लोग पढ़ के जाते हैं, जो स्पेशल लोग होते हैं, जो टैलेंटेड लोग होते हैं, सोचते हैं कि वो पढ़ के जाएँ, क्योंकि अगर ये पूछ लिया तो आपको आना चाहिए ना। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ कुछ अलग रैंडम चीज़ों के ऊपर, जिसका नाम है दोस्तों, सबसे पहले मैं बताऊंगा पैरेललोग्राम, ठीक है ना। What do you mean by parallelogram? नाम सुना है कभी पैरेललोग्राम? इसको मैं बोलता हूं प्यार से ले लो ग्राम। पैरेललोग्राम को मैं बोलता हूं प्यार से ले लो ग्राम, ठीक है। अब इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले पैरेललोग्राम का मतलब होता है opposite sides are parallel to each other, इस प्रकार होता है। जैसे रेक्टेंगल आप ड्रॉ करते हो, जैसे स्क्वायर आप ड्रॉ करते हो, लगभग वैसे ही रहता है। लेकिन इसमें क्या होता है, यहाँ पे आप देखोगे तो ये इस तरफ है तो ये इस तरफ है, यानी कि ये और ये एक दूसरे से पैरेलल है, ये इस तरफ है तो ये इस तरफ है, तो पैरेललोग्राम लगभग इस तरह सा, इस तरह का दिखता है, ठीक है। This is the parallelogram, ठीक है। अब इसमें एक चीज क्या होता है, दिस इज द बेस, ये उसका बेस होता है जहां पे वो बैठा हुआ है, यानी जिसके ऊपर बैठा हुआ बेस होता है, लेकिन इसका एक हाइट होता है। तो आप देखोगे तो ये जो है थोड़ा टेढ़ा है, ये जो है थोड़ा टेढ़ा है, तो इसको हम लोग हाइट नहीं मानेंगे। हाइट किसको मानेंगे? सीधे वाले चीज को। तो अगर मैं एक सीधा एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूं तो ये बनता है उसका हाइट, जिसको हम लोग एच से डिनोट करेंगे या फिर स्मॉल एच से डिनोट करेंगे। तो इसका भी सेम जो पैरेललोग्राम है इस चीज़ का एरिया अगर हम निकाल, निकालने की कोशिश करें तो इसका एक फॉर्मूला सिंपल सा बनता है जो कि है बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, यानी जो भी बेस दिया होगा और जो भी हाइट होगा, सीधा हाइट, हाँ हाइट कभी भी सीधा लिया जाता है। आप अगर खड़े हो तो आपको कोई बोलेगा कि आपकी जो बॉडी है इसकी लंबाई कितनी है, हाइट कितनी है, तो आप ऐसे टेढ़े हो जाओ तो कोई मेजर करेगा क्या? नहीं, आप सीधे रहोगे तो ही आपका मेजरमेंट जो होता है वो हाइट होती है। तो यहाँ पे भी सेम, ये जो लाइन्स है वो पैरेलल है, that's why ये टेढ़ी है, लेकिन हमें सीधा डिस्टेंस लेना है, वो उसका हाइट होता है। तो एरिया हो जाएगा बेस इंटू हाइट, सिंपल सा फॉर्मूला है। Area of parallelogram is nothing but base को हाइट से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा पैरेललोग्राम का, ठीक है। तो इसको भी फटाफट से नोट डाउन कर लेना अपने बुक में, बहुत सिंपल जा रहे हैं हम लोग। एंड ऐसे ही अलग अलग टॉपिक्स के ऊपर आपको वीडियो मिलते रहेंगे। और आप लोग से एक, एक और रिक्वेस्ट ये है कि आपको ये जो हमारा वीडियोस है, ये जो हम बना रहे हैं ऐसे फॉर्मूले सीरीज वाले, ये आपको कैसा लग रहा है? अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमें कमेंट करना, क्योंकि हमें इससे मोटिवेशन मिलेगा और हम और भी ऐसे ही वीडियोस आपके लिए और लेकर आते रहेंगे, ठीक है। अब ये पांच हो गया। अब मैं चाह रहा हूँ एक और आपको कराऊँ जो कि थोड़ा सा और यूनिक है और इसके ऊपर भी अक्सर पूछता तो नहीं है, लेकिन अगर आप पूछ लेगा तो आपका प्रॉब्लम हो सकता है। तो जो मैं बात करने जा रहा हूँ सिक्स्थ नंबर पे जो मैंने रखा हुआ है वो है दोस्तों यहाँ पे, जिसका नाम है दोस्तों रोम्बस, ठीक है ना। ये भी वर्ड आपने शायद नाम सुना होगा, लेकिन एग्जैक्टली आप सभी को पता नहीं होगा रोम्बस मतलब क्या होता है। तो रोम्बस को याद रखने का सबसे बेस्ट तरीका है दोस्तों काइट। काइट ड्रॉ कर लो और आपस में डायगोनल ड्रॉ कर लो, this is nothing but rhombus, ठीक है। थोड़ा मेरा टेढ़ा बन गया, लेकिन आप लोग स्केल पेंसिल से बनाओगे तो आपका सीधा बन जाएगा, ठीक है ना। ये डायग्राम समझ गए ना आप लोग, हाथ थोड़ा सा टेढ़ा बन जाता है लेकिन आप समझ गए। तो this is called as the rhombus. And rhombus में भी सेम आपको क्या पूछता है, एरिया, ठीक है। तो एरिया निकालने का जो फॉर्मूला है रोम्बस का, area of a rhombus is nothing but यहाँ पे जो पूछता है वो है half multiply by products of diagonal, products of product होता है ना, प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल। अब देखो ये क्या चीज है, डायगोनल मतलब क्या होता है, ये जो अंदर के जो लाइनिंग्स है ना, ये इसको बोलते हैं हम लोग डायगोनल। ये क्या है दोस्तों, ये उसके डायगोनल है। तो समझ लो ये ए होगा, ये बी होगा, ठीक है ना। ये लंबा वाला जो है, मतलब लंबा वाला मतलब जो सीधा है ये ए है समझ लो, और ये जो हॉरिजॉन्टल है ये बी है। तो यानी कि हाफ को ए और बी से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो जो भी डायगोनल है यहाँ पे, डायगोनल क्या है, ए मल्टीप्लाई बाय बी समझ लो, और ये हाफ है, तो half multiply by A multiply by, this is the formula for calculating the rhombus, ठीक है। तो बहुत सिंपल जा रहे हैं हम लोग, बहुत। और ये देखो चांसेस कम होते हैं रोम्बस के भी, अगर देखा जाए तो चांसेस कम है, लेकिन देखो ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं ना, ऐसे कुछ फॉर्मुलेज होते हैं जिसके बेस पे अगर क्वेश्चन आ गया ना तो आप कंफ्यूज नहीं होते हो, क्योंकि आपने अगर पढ़ा है कि रोम्बस क्या होता है और उसके फॉर्मूले क्या होते हैं, तो डेफिनेटली आपको कभी परेशानी नहीं होगी, इतनी गारंटी है, ठीक है। इसके लिए ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने भी मैंने कराए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। हम जाते जाते लास्ट में एक और फॉर्मूले जो मेरे लिस्ट में है जो कि मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है और आपको पढ़ना चाहिए वो चीज़, और वो है दोस्तों सातवें नंबर पे जो मैंने रखा है जिसका नाम है दोस्तों ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम भी अक्सर कम चांसेस होते हैं, लेकिन पूछ लिया तो आपको आना चाहिए, ठीक है। तो ट्रेपेजियम जो मैं कराने जा रहा हूं इसका फॉर्मूला सबसे पहले हेडिंग डाल देंगे ट्रेपेजियम, ठीक है, डाल दिया हेडिंग। अब हम क्या करेंगे, इसका डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो डायग्राम थोड़ा सा विचित्र है, यहां पे समझ लो एक सीधा स्ट्रेट लाइन आएगा, यहां से एक पैरेलल लाइन, यहां से उसका उल्टा पैरेलल लाइन, एंड लगभग इस प्रकार यहां पे मैं काट दूंगा। थोड़ा सा मैं छोटा बना रहा हूं, that's why यहां पे मैंने अपने हिसाब से काटा। इस प्रकार का शेप आपने देखा है, ठीक है ना, लगभग इधर एक लंबा लाइन, उसके अपोजिट में पैरेलल लाइन नहीं है, मतलब आपने देखा कि ये लाइन है, ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, लेकिन इसकी हाइट बड़ी है, इसकी हाइट छोटी है, तो ये डिफरेंस याद रखना, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है और ये इस तरफ का लाइन है, ये इस तरफ का लाइन है, मतलब ये और ये एक दूसरे को पैरेलल नहीं है, तो इसको बोलते हैं ट्रेपेजियम। तो ट्रेपेजियम में भी मोस्टली ज्यादातर जो पूछता है वो है दोस्तों उसका एरिया, ठीक है। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला जो है थोड़ा सा विचित्र फॉर्मूला है, बट आपको ध्यान में रखना है, जिसका नाम है दोस्तों half multiply by sum of sum of parallel sides multiply by उस चीज का हाइट। अब देखो क्या मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, फॉर्मूले को समझो, फॉर्मूले को समझो। Let's suppose कि ये साइड है, मैंने ए रख दिया, इसका नाम मैंने बी रख दिया, ठीक है, समझ में आ गया। और इनके और इसके बीच में ये पैरेलल लाइन और ये पैरेलल लाइन के बीच का जो हाइट है, स्ट्रेट होता है ना हाइट, जैसे मैंने हमेशा बताता हूं आपको स्ट्रेट ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो हाइट है उसका नाम मैंने रख लिया एच। तो इस फॉर्मूले के हिसाब से क्या फॉर्मूला बनेगा हमारा, that is क्या बोला मैंने, हाफ इंटू, तो half into sum of parallel side. तो पैरेलल साइड कौन है, एक ए नाम है, दूसरा बी नाम है, यही दोनों पैरेलल है ना, ये और ये तो पैरेलल है नहीं, तो ये और ये पैरेलल है, यानी कि ए और बी को क्या करना है, सम करना है। सम का मतलब क्या होता है, प्लस, तो ए प्लस बी, तो half multiply by A plus B यानी sum of parallel side multiply by height. तो हाइट कितना है यहाँ पे, एच है, तो यानी कि ये half multiply by A plus B multiply by H, and this will be your formula for calculating the trapezium और area of the trapezium if there is question arises in any type of paper, तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो, इतनी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो यही था दोस्तों हमारा टोटल आज का सात मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जो आपको Mensuration के अगर पेपर होते हैं या फिर मैथमेटिक्स के जब ये Mensuration का जो चैप्टर्स होता है तो डेफिनेटली आपको ये चीज़ पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ मेरा आज का जो लेक्चर है ये मैं करता हूँ समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि आपको जितने भी फॉर्मूलेज मैंने कराए हैं ये आपको याद हो जाएंगे वीडियो देखने के बाद, एक बार नहीं होते दोबारा देख लो, डेफिनेटली याद हो जाएंगे, थोड़ा प्रैक्टिस भी कर लेना एंड डेफिनेटली आपको ये अपने मैथमेटिक्स में कोई भी सब्जेक्ट में या फिर जब भी आप मैथ्स का कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करो Mensuration के ऊपर तो आप इजीली इसको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं, जल्द लेकर आऊंगा और भी ऐसे वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा दोस्तों। share करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोग जब share करते हो ना तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि yes there are so many people which are watching our video and which are like waiting for our video कि हम वीडियो बनाएं, आप देखो और बहुत प्यार दो हमें। तो प्लीज़ उसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए, share कीजिए। चैनल पे न्यू हूं, अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.